cgl, stenographer, cpo, MTS, CHSL जैसे exams में देखना कि दो से तीन एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन आपको हमेशा इस तरह के मिलेंगे। एरर डिटेक्शन में नहीं मिलेंगे तो सेंटेंस इंप्रूवमेंट में मिल जाएंगे। आपको यह पहचानना बड़ा मुश्किल होता है कि जो सेंटेंस आप सॉल्व कर रहे हो, जिस सेंटेंस की आप बात कर रहे हो, जो सेंटेंस आप पढ़ रहे हो, वो आपका Active में है या Passive में है। पहली नजर में ही इसको सॉल्व कर सकते हो। अगर कोई व्यक्ति सब्जेक्ट है, क्या है, कोई व्यक्ति अगर सब्जेक्ट है तो वो Active में होगा कि भाई व्यक्ति तो खुद से काम कर सकता है ना, मैं अपना काम खुद कर सकता हूं, आप अपना काम खुद कर सकते हो, रामलाल अपना काम खुद कर सकते हैं, पातीराम अपना काम खुद कर सकते हैं, सोनेलाल भी अपना काम खुद कर सकते हैं। तो अगर इनको सब्जेक्ट बनाया जाएगा तो वो सेंटेंस कैसा होगा, Active में होगा। लेकिन अगर हमने कोई नॉन लिविंग, किसी निर्जीव वस्तु को सब्जेक्ट बनाया, कोई निर्जीव वस्तु है जिसे सब्जेक्ट बना दिया, भाई मान लीजिए ये बोतल है, इसे थोड़ी ना सब्जेक्ट बनाया जा सकता है, इसके लिए तो कोई और काम करेगा ना, इसके लिए तो कोई और ही करेगा, तो ये किसमें आ जाएगा, फिर ये Passive में रहेगा। Passive सेंटेंस क्या होता है, जब सब्जेक्ट खुद ना काम करके किसी और से काम कराए। जैसे हमने एग्जांपल लिखा, the office is dusting by me every day. देखना जरा इसमें क्या होना चाहिए, कुछ गलती की गुंजाइश लग रही है इसमें, सुधार करने की जरूरत है इसमें कुछ। The office is dusting by me every day, भाई ये ऑफिस अपने आप थोड़ी ना साफ हो जाएगा, ऑफिस को तो कोई साफ करेगा, तो डस्टिंग नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए, डस्टेड होना चाहिए। क्या होगा, डस्टेड होगा। समझ आया? ये ऑफिस नॉन लिविंग है, कैसा है, नॉन लिविंग। एक सेंटेंस लिखा, he is beaten by me. अब एक बात बताना, कोई इंसान अपने आप को तो नहीं बीट कर लेगा, कोई इंसान अपने आप को तो नहीं पीट लेगा, कोई इंसान अपने आप को तो नहीं कूट लेगा। या भले ही सब्जेक्ट हमारा लिविंग है, लेकिन फिर भी Passive में है, क्योंकि कुछ काम है वो हम अपने अकेले कर ही नहीं सकते, वो दूसरे ही करेंगे। हम गलती कर लेंगे, अपनी गलती छिपाने की कोशिश करेंगे, अपने आप को कूटेंगे थोड़ी ना, अपने आप को पीटेंगे थोड़ी ना। तो यहाँ पर देखो ये भी सेंटेंस कैसा हुआ। तो आपको सेंटेंस को देख के ये समझना है कि कौन सा काम सब्जेक्ट ने खुद किया है, कौन सा काम सब्जेक्ट ने दूसरों से करवाया है। अपने स्मार्टफोन में जो सिम कार्ड यूज करते हो उसका रिचार्ज आपने खुद कर लिया, उसका रिचार्ज आपने खुद कर लिया तो Active है, दूसरे से करा लिया तो Passive में है। समझ गए?
सर आप सब्सक्राइबर ओनली मोड कर दीजिए, उससे क्या होगा? वो कैप की बुक क्यों बुक लोगे, कितने पैसे हैं खर्च करने के लिए? खुद कमाते हो तो बता देंगे बुक, मम्मी पापा से मांगोगे तो हम पीडीएफ दे देंगे आपको फ्री में, ठीक है। नेक्स्ट।